तो दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपके पास वोल्टास का इंवर्टर AC है और उस AC में इस 6 एरर आ रहा है और आउट्डोर यूनिट की LED लाइट दो बार ब्लिंक कर रहे हैं तो आप इस एरर को कैसे ठीक कर सकते हैं वह भी बहुत ही आसानी से तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं अगर वोल्टास इंवर्टर AC में इस 6 एरर आ रहा है और आउट्डोर यूनिट की LED लाइट दो बार ब्लिंक कर रहे हैं तो यह एरर है इंडोर यूनिट एंड आउट्डोर यूनिट कम्यूनिकेशन फॉर्ट यह एरर आ आपके AC में 4 कारणों से आ सकते हैं पहला कारण हो सकता है कि आपकी इंडोर यूनिट और आउट्डोर यूनिट में जो सप्लाई वायर जा रहा है तो आप इंडोर यूनिट के कनेक्टर और आउट्डोर यूनिट के कनेक्टर को देखें सेम कलर कोड होना चाहिए अगर इ है कि सबसे पहले आप indoor unit को on करें और outdoor unit के wiring वाले cover को खोलें अब indoor unit के output supply में DC volt चेक करें अगर indoor unit DC output supply दे रहा है और आपका यह error फिर से आ रहा है तो आपको outdoor unit की PCB को बदलना होगा और अगर indoor unit output supply नहीं दे रहा है तो आपको indoor unit की power circuit board को बदलना होगा उसके बाद यह error पूरी तरह से ठीक हो जाएगा आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी समझ आ गई हो तो मेरे video को like करें और channel को subscribe करें